इस लेक्चर में हम Species recovery program के बारे में पढ़ेंगे। ये क्या था, 2008-9 में गवर्नमेंट ने एक स्कीम लॉन्च की, किस नाम से? Integrated development wild life habitat के नाम से एक योजना लॉन्च की। किसने? Ministry of Environment Forest and Climate Change ने ये प्रोग्राम लॉन्च किया। किस लिए? ताकि जो जंगली जानवर हैं उनको बचाया जा सके। तो इसके अंदर तीन पिलर थे जी, integrated development wild life habitat है जो ये integrated development wild life habitat के अंदर तीन प्रोग्राम थे। कौन कौन से इसमें जी? फर्स्ट था it meant for providing support to protected areas. ये प्रोटेक्टेड एरियाज है जी, जो प्रोटेक्टेड जितने भी एरियाज हैं, क्षेत्र हैं, उनको बचाया जाए, सपोर्ट किया जाए। कौन कौन से प्रोटेक्टेड एरियाज? जैसे नेशनल पार्क हो गए, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गई, कंजर्वेशन रिजर्व हो गया, कम्युनिटी रिजर्व और एक्सेप्ट टाइगर रिजर्व। ये याद रखना है, जो इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट जो प्रोग्राम है, हैबिटेट है, जो इस प्रोग्राम में क्या है, integrated I W I D W H integrated development wild life habitat programme है जो गवर्नमेंट का, उसमें टाइगर रिजर्व इंक्लूड नहीं है। ये याद रखना, स्टेटमेंट में ये भी देख के पूछा जा सकता है कि इंक्लूडिंग टाइगर रिजर्व, इंक्लूड नहीं है जी, ये एक्सक्लूड है, एक्सेप्ट टाइगर रिजर्व। सेकंड है जिसका जो पिलर है, प्रोग्राम है, टारगेट है कि protection of wild life outside protected areas. ये तो सारे जो प्रोटेक्टेड एरियाज के अंदर जीव जंतु है जी उनको प्रोटेक्ट करना है, लेकिन जो प्रोटेक्टेड एरिया से, नेशनल पार्क वगैरह से, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से जो जंगली जानवर बाहर घूमते हैं उनको भी प्रोटेक्टेड करना है, उनका भी प्रोटेक्शन करना है। ये याद रखना आपको। आउटसाइड जो भी, जैसे मान लो कोई ऊँट है, कैमल है, हाथी, एलिफेंट बाहर घूमता है जंगलों से, उसको भी प्रोटेक्ट करना है। नेक्स्ट इसका था जी recovery programme for saving critically endangered species and habitat, जिसे हम पढ़ रहे हैं, जो इस टॉपिक की हेडिंग थी Species recovery program, इसी के अंतर्गत चलाया गया था ताकि जो स्पीसीज हैं, जो जीव जंतु हैं, उनके हैबिटेट को बचाया जाए। हैबिटेट का मतलब होता है जी घर, उनका निवास स्थान जहाँ पे रहते हैं, फॉरेस्ट एरियाज, कौन कौन सी कंडीशन उनके लिए चाहिए, उनको प्रोटेक्ट किया जा सके। अभी न्यूज़ में क्यों है? अभी रिसेंटली न्यूज़ में इसलिए जी Species recovery program, क्योंकि इसके अंतर्गत पहले 21 क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज हुआ करते थे, लेकिन अभी एक और स्पीसीज जोड़ दिया गया, अब 22 हो गए। किसने जोड़ा जी? National board for wild life and union ministry of environment, इन दोनों ने जोड़ा जी इसको, काराकल को। काराकल को क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज की लिस्ट में डाल दिया गया। ये इंडिया में अभी राजस्थान और गुजरात के कुछ हिस्सों में मिलता है जी, कुछ क्षेत्र में मिलता है राजस्थान और गुजरात में। ये मीडियम साइज का वाइल्ड कैट है, जंगली बिल्ली है जी, इसके बारे में भी पढ़ेंगे डिटेल से। अब ये national board for wild life क्या है? ये एक स्टैट्यूटरी, स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन है जी, जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है ना 1972 का, उसके अंतर्गत इसको बनाया गया था। इसे प्राइम मिनिस्टर इसके चेयरमैन होते हैं जी, हेड करते हैं इसको, और मिनिस्ट्री ऑफ Environment ने मिलकर इसके साथ इसे क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में डाला है काराकल को। तो ये रिकवरी प्रोग्राम है जी, जो अब इसके जो स्पीसीज की लिस्ट है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज हैं, वो 22 हो गए हैं अब, 22, पहले 21 थे। अब क्या है जी, इसमें कौन कौन से स्पीसीज आते हैं ये देख लो एक बार। 22 स्पीसीज कौन कौन से हैं, ये हो गए जी, एक तो snow leopard, bustard, florican including dolphin, hangul, Nilgiri tahr, marine turtles, dugongs, edible nest swift, swiftlet, Asian wild buffalo, Nicobar megapode, Manipur brow antler deer, vultures, Malabar civet, Indian rhinoceros, Asiatic lion, swamp deer, Jerdon's couriers, northern river terrapin, clouded leopard, Arabian sea humpback whale, red panda and last one caracal. ये रिसेंटली जोड़ा है। अब इसमें एक चीज़ नोटिस की, इसमें टाइगर नहीं है जी, ये चीज़ याद रखना क्योंकि टाइगर रिजर्व को भी इंक्लूड नहीं किया गया है, इसलिए टाइगर भी नहीं है जी। इस जो 22 स्पीसीज की लिस्ट है जी, Species recovery program में क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज की लिस्ट है, इसमें टाइगर नहीं आता, ये आपको याद रखना है, ये स्टेटमेंट में देख के पूछा जा सकता है। अब काराकल के बारे में थोड़ा डिटेल से पढ़ लेते हैं जी, इसके बारे में हमने स्पेशल लेक्चर में भी पढ़ा था, तो थोड़ी एक्स्ट्रा नॉलेज ले लेते हैं। काराकल ये आपको दिखाई दे रही है जंगली बिल्ली, इसके लॉन्ग पैर होते हैं जी, लॉन्ग लेग होती हैं इसकी, और इसके पॉइंटेड ईयर होते हैं जी, pointed, long and pointed ear, ये पॉइंट बना हुआ है ना, और इसके जो ब्लैक हेयर होते हैं कान के ऊपर, ये दिखाई दे रहा है। इसके बारे में क्या है जी, जो काराकल है वो अफ्रीका, ईस्ट, सेंट्रल और साउथ एशिया में मिलता है जी, इंडिया में ही नहीं मिलता है, अफ्रीका में मिलता है। इंडिया में तो इसकी पॉपुलेशन क्या है, डिक्लाइन हो रही है, घट रही है। एशिया में, एशिया और इंडिया में डिक्लाइन हो रही है, लेकिन अफ्रीका में फ्लोरिश कर रही है, अफ्रीका में इसकी पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है, ज़्यादा है। तो जो आईयूसीएन की रेड लिस्ट है उसमें क्रिटिकली एंडेंजर्ड लिस्ट में नहीं है ये, लेकिन इंडिया की लिस्ट में है क्रिटिकली एंडेंजर्ड। लेकिन आईयूसीएन की किस लिस्ट में, लीस्ट कंसर्न में है ये आईयूसीएन में। जो आईयूसीएन होता है जी, international union for conservation of nature, उसकी जो रेड लिस्ट होती है उसमें लीस्ट कंसर्न में आता है ये, ये चीज़ याद रखनी है। सिर्फ इंडिया में ही क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, एंडेंजर्ड है, क्योंकि इंडिया में इसकी पॉपुलेशन डिक्रीज हो रही है, डिक्लाइन हो रही है। अब जो ये वाइल्ड कैट है, इसकी जो कुछ फीचर दिए हुए हैं, लॉन्ग लेग होते हैं जी, देखा हमने, शॉर्ट फेस, छोटा इसका चेहरा होता है, लॉन्ग कैनाइन टीथ होते हैं, डिस्टिंक्टिव ईयर होते हैं, इसके अलग ईयर को कान होते हैं, लॉन्ग एंड पॉइंटी होते हैं जी इसके कान, ईयर हमने देखा अभी, और कान के ऊपर ब्लैक हेयर होते हैं, देखा हमने टिप पे। जो इसके आइकॉनिक कीर है, इसके नाम पे ही इसका नाम रखा है, क्योंकि जो काराकल है वो वर्ड कहाँ से आया, ये टर्किश लैंग्वेज से आया जी। टर्किश में कराकुलक बोलते हैं इसको, कराकुलक। कराकुल का मतलब होता है ब्लैक ईयर, जिसके काले कान हो। और इंडिया में जी इसे सिया गोस भी बोलते हैं। सिया गोस पर्शियन नाम है जी, पर्शियन लैंग्वेज में सिया गोस बोला जाता है, जिसका नाम होता है ब्लैक ईयर, काले कान। इसके हिस्टोरिकल एविडेंस क्या क्या है जी, मतलब हिस्ट्री में भी कोई इसके साक्ष्य देखने को मिले काराकल के बारे में? जी हाँ बिल्कुल, अबुल फजल ने लिखा था जी अकबरनामा, अकबर की बायोग्राफी अकबरनामा अबुल फजल। उसमें जी अकबर के टाइम में ये हंटिंग एनिमल था जी, इसका शिकार किया जाता था, तो उसमें भी मेंशन है। और बहुत सारे डिस्क्रिप्शन और इलस्ट्रेशन है जी, बुक वगैरह है मेडिवल पीरियड की, जिनमें लिखा हुआ है कौन कौन सी, अनवर ए सुहेली, तूतीनामा, खामसा ए निज़ामी और साहना में, इन जो बुक हैं जी इनमें भी काराकल मेंशन है। तो आपको ये याद रखना है, एंशियंट पीरियड में, मेडिवल पीरियड में भी ये मेंशन था और हड़प्पा संस्कृति में भी इसके साक्ष्य देखने को मिले जी, काराकल के जंगली बिल्ली उस टाइम पे भी इसके साक्ष्य मिले, एविडेंस मिले, प्रूफ मिले। तो इस लेक्चर में यही था जी इसके बारे में। अब मिलेंगे किसी और लेक्चर में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए इंतज़ार।